हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों आज के इस वीडियो सेगमेंट में हम UPSC टॉपर रही ऋचा रत्नम की कॉपी देखने जा रहे हैं। ऋचा इस बार के रिजल्ट में UPSC में टॉपर रही हैं और आपको बता दूं कि हिंदी मीडियम की ये लड़कियों में भी पहली टॉपर रही हैं और हिंदी मीडियम से भी ये टॉपर रही हैं। तो ऋचा रत्नम की आज हम UPSC कॉपी देखने जा रहे हैं कि आखिरकार UPSC के आंसर में उन्होंने अपना उत्तर यहाँ पे जो क्वेश्चन थे उसका उत्तर कैसे दिया। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं इस सेगमेंट को। लेकिन इस सेगमेंट को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि भैया आप सभी जान लें कि UPSC में यदि आज की डेट में आपको सिलेक्शन पाना है तो आपको लिखना होगा। क्यों ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, इसके पीछे कारण है क्योंकि भैया आप सभी जानते हैं कि जो मेंस है वो 1750 नंबर कवर करता है और जो मेंस है वही यहाँ पे आपकी रैंक डिसाइड करता है। ओवरऑल आपकी मोटे तौर पर जो मेंस का एग्जाम होता है वो आपकी रैंक डिसाइड कर देता है। और ये जो 1750 नंबर मेंस में है वो सारे लिखे जाने हैं, यानी कि आपके क्वेश्चन यहाँ पे रिटन एग्जाम होता है और सारा कुछ आपको लिखना होता है। तो यानी कि आपको राइटिंग स्किल, अपनी लिखने की क्षमता स्किल को विकसित करना होगा। और ये कैसे विकसित होगी? आप टॉपर्स की कॉपी देखेंगे और उनसे सीखेंगे और लगातार प्रयास करेंगे खुद भी लिखने का, तो जाकर आप इसे अपने उत्तर में निखार ला सकेंगे। ठीक है, तो भैया आपसे ये गुजारिश है कि इस वीडियो को देखने के बाद सिर्फ देख कर ना रखें, प्लीज आज से लिखना शुरू कर दें। और यदि आपने आज से लिखना शुरू कर दिया तो प्लीज़, मैं तो ये कहता हूँ और टॉपर्स भी कहते हैं कि यदि आपने लिखना शुरू कर दिया और अच्छी राइटिंग स्किल अचीव कर ली तो आपको IAS बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो भैया शुरू करते हैं इस सेगमेंट को, और बताने की ज़रूरत नहीं है कि लिखना कितना इंपॉर्टेंट है, टॉपर्स भी लगातार बोलते हैं। चलिए शुरू करते हैं ऋचा की कॉपी को देखने के लिए। हम आशा करता हूं इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं, पहला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। थोड़ा डिमांड सप्लाई पे भी काम देखेंगे कैसे होता है। चलिए देखिए भैया, सबसे पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछा गया है और ऋचा क्या लिखती है। देखिए प्रश्न है कि राज्य विधान परिषदें महंगी और अनावश्यक विधायी उपांग हैं, इस संदर्भ में विधान परिषदों की उपयोगिता की जांच करें। इसके अतिरिक्त इनके सृजन व उत्साधन के प्रक्रियात्मक पहलुओं पर टिप्पणी करें। देखिए राज्य परिषदें, जो विधान परिषदें हैं उन पर प्रश्न किया गया है कि जो विधान परिषद हैं राज्यों में, कई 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 जगह राज्यों में विधान परिषदें होती हैं, विधानसभा के जो विधानसभा है उसके अलावा विधान परिषद भी होती हैं कई कई राज्यों में, हर राज्यों में नहीं है। तो यही पूछा है कि राज्य में जो कई राज्यों में विधान परिषदें हैं वो महंगी भी हैं और अनावश्यक उपांग भी हैं, अनावश्यक हैं, उनकी ज़रूरत नहीं है, ये स्टेटमेंट दिया है। इसी पर पूछा है कि इस संदर्भ में विधान परिषदों की उपयोगिता की जांच करें, क्या उसकी क्या विधान परिषदें होनी चाहिए, यही जांच करना है। इसके अतिरिक्त इनके सृजन व उत्पादन के प्रक्रिया प्रक्रियात्मक पहलुओं पर टिप्पणी करें। यानी कि ये जो विधान परिषदें होती हैं उनका गठन कैसे होता है और इसका जो है विघटन कैसे किया जा सकता है, ठीक है। ये प्रश्न सीधा तौर पर पूछा था। अब देखते हैं ऋचा ने कैसे लिखा अपनी कॉपी और UPSC के अंतिम लिस्ट में अपनी जगह बना ली, ठीक है। तो भैया मैं आपको लगातार बोल रहा हूं कि डिमांड सप्लाई पे काम करिए, यानी कि देखिए भैया आपको क्वेश्चन, यानी कि आप क्वेश्चन जब भी UPSC का क्वेश्चन आपके सामने आए, आपने देखना है कि यार क्या हमसे UPSC कमीशन हमसे क्या चाहता है, प्रश्न में क्या डिमांड कर रहा है। यदि जो डिमांड प्रश्न UPSC हमसे चाहता है, यदि उसी अकॉर्डिंग हमने उनके डिमांड के अकॉर्डिंग अपने उत्तर में सप्लाई कर दिया, तो भैया आपको UPSC के अंतिम लिस्ट में जगह बनाने से कोई नहीं रोक सकता। यानी कि आपको पूरा मेंस में डिमांड एंड सप्लाई पे काम करना है, ठीक है। डिमांड सप्लाई डिमांड सप्लाई, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं ऋचा ने कैसे लिखा। देखो भैया लिखती है राज्य विधान परिषद ऊपरी सदन का कार्य करती है, यानी कि राज्यों में जो राज्य विधान परिषद होती है वो ऊपरी सदन का कार्य करती है, जैसे कि केंद्र में राज्यसभा ऊपरी सदन का कार्य करती है, ठीक है। लिखती है हालांकि संविधान में यह राज्यों के विवेक पर है कि वे अपने राज्य में दूसरे सदन को रखते हैं या नहीं, यानी कि राज्यों पर यह डिपेंड करता है कि राज्य विधान परिषद का गठन करें या नहीं। देखिए विधानसभा और विधान परिषद दो होते हैं, विधानसभा तो हर राज्य में होती है, लेकिन जो विधान परिषदें हैं वो कुछ ही राज्यों में है, कुछ पांच छह राज्यों में है, ठीक है। अब ये विधान परिषद ये राज्यों पर डिपेंड करता है कि वो विधान परिषद का गठन कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, ठीक है। आप देखिए बढ़ते हैं, इन्होंने विधान परिषद इस तरह से हेडिंग डाला और देखिए क्या लिखती हैं। लिखती हैं कि राज्य में ऊपरी सदन का कार्य करती है जो विधान परिषद है। लिखती है संविधान में उपबंध की संविधान में उपबंध की विधान परिषद में विधानसभा की एक तिहाई सीट से अधिक सीटें नहीं होंगी। यानी कि संविधान में ये उल्लेख किया गया है कि जो राज्य में विधानसभा की जो सीटें होती हैं उन सीटों का एक तिहाई से ज़्यादा सीट विधान परिषद की नहीं होंगी, ये संविधान में उपबंध किया गया है। देखिए आप क्या लिखती हैं आगे, लिखती हैं कि भारत में, इधर देखिए, लिखती हैं कि भारत में केंद्र व राज्य दोनों स्तरों पर संघीय प्रणाली लागू है, ठीक है। अब अगली हेडिंग शुरू करती हैं, देखिए किस तरह से लिखती हैं कि विधान परिषद के लाभ क्या हैं। अब देखिए लाभ के बारे में बताने इन्होंने शुरू किया है कि विधान परिषद के लाभ क्या हैं, ठीक है। देखिए लिखते हैं कि विधान परिषद विधानसभा द्वारा जल्दबाजी में बनाए विधेयक, दोषपूर्ण व अविवेकपूर्ण विधेयक पर अवरोध व असंतुलन का कार्य करेगी। यानी कि जिस प्रकार से जिस प्रकार से केंद्र के स्तर पर जो राज्यसभा है, ठीक है, जैसा कि आप सभी जानते हैं जब भी लोकसभा में कोई बिल पास वास होता है उसके बाद जब राज्यसभा में जाता है तो राज्यसभा चेक करती है कि भैया क्या कोई वो जो बिल है उस पर कहीं दोषपूर्ण अविवेक चीज़ें तो नहीं है, उस विधेयक में कुछ अवरोध अस, जो असंतुलित की स्थिति तो नहीं उत्पन्न नहीं हो रही है, तो ये चेक करता है। ठीक उसी प्रकार से राज्यों में विधान परिषद भी यही काम करती है, ठीक है, कि विधानसभा से जो चीज़ बिल पास हुआ, विधेयक पास हुआ, उसको चेक करती है कि क्या ये सही है, अवरोध उत्पन्न तो नहीं कर रहा है, ये सारी चीज़ वो विधान परिषद में काम करती है, ठीक है। आप देखिए आगे क्या लिखती हैं, लिखती हैं वैसे मेधावी व्यक्तियों को, क्या लिखती हैं, लिखती हैं वैसे मेधावी व्यक्तियों को विधायिका का अंग बनाएगी जो लोकप्रिय चुनाव नहीं जीत सकते, ठीक है। यानी कि जो विधान परिषद का काम है, जैसे टीचर्स हो गए और बहुत स्कूल्स के प्रिंसिपल हो गए, ये इस लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और डायरेक्ट यहाँ पे एंट्री पा लेते हैं एमएलसी के रूप में, ठीक है। तो ये इसमें बता, इन्होंने डिस्कस किया, बताया है कि मेधावी व्यक्ति भी इसके थ्रू यहाँ पे किसमें आ सकते हैं, यहाँ पे अपने जो प्रतिनिधित्व कर सकते हैं इनडायरेक्ट वे में जनता का, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या लिखती हैं, देखिए लिखा है इन्होंने कि हालांकि भारत में सिर्फ कुछ राज्यों में ही दोहरे सदन का उपबंध रखा गया है। जो मैंने पहले बताया कि भारत में पाँच से छह राज्यों में, इन्हीं कुछ चुनिंदा राज्यों में ही ये जो दो दोहरे सदन यानी कि विधानसभा, विधान सभा के अलावा विधान परिषदें हैं, ठीक है। अब देखिए हाल के दिनों में विधान परिषदों का की उपयोगिता पर प्रश्न उठे हैं, यानी कि ये होनी चाहिए या फिर या फिर भैया सिर्फ पैसे छापने का एक जरिया है, सिर्फ आ, मोटी मलाई खाने का सिर्फ ये जरिया है ये जो सदन है, ठीक है। इस पर प्रश्न चिन्ह उठ रहे हैं, क्या इसके जो अस्तित्व है ये होना चाहिए, इसका गठन होना चाहिए या नहीं, इस पर यहाँ पे इन्होंने बताया है। देखिए आप देखिए प्रश्न चिन्ह क्या क्या लग रहे हैं, ये देखिए क्या बताती हैं, लिखती हैं विधान परिषदों की उपयोगिता पर प्रश्न चिन्ह कैसे है ये बताती हैं। आप देखिए लिखती हैं कि विधान परिषदें, लिखती हैं विधान परिषदें राज्यसभा की तरह विधेयकों को पारित होने से नहीं रोक सकती। यानी कि देखिए विधान परिषदें जो हैं वो राज्यसभा की ही तरह जो कोई विधेयक, जैसे कि सपोज कर लेते हैं, आप सभी जानते हैं लोकसभा से कोई विधेयक पास हुआ और वो राज्यसभा में जाता है, ठीक है। राज्यसभा में क्या होता है, राज्यसभा में यदि राज्यसभा उसे यहाँ पे अपनी अनुमति कुछ नहीं देती है, चौबीस सॉरी चौदह दिनों तक अगर राज्यसभा में वो पेंडिंग पड़ा रहता है तो वो डायरेक्ट क्या होता है, लैप्स हो जाता है और स्वतः पारित हो जाता है वो विधेयक। ठीक उसी प्रकार से जब भी विधान परिषद जो है, विधान परिषदें हैं, वो राज्यसभा की ही तरह विधेयकों को पारित होने से नहीं रोक सकती, सिर्फ उस पर सुझाव दे सकती हैं। इस शब्द पर, इस वर्ड पर थोड़ा ध्यान दीजिए कि राज्य जो विधान परिषदें हैं वो सिर्फ सुझाव दे सकती हैं, ठीक है। अब देखिए लिखते हैं कि एलसी अधिकतम चार महीनों तक किसी विधेयकों को रोक सकती है, यानी कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है वो ज़्यादा से ज़्यादा चार महीनों तक किसी विधेयक, यानी कि जब विधान परिषद से पास हुआ उसके बाद जब वो विधान सॉरी विधानसभा से पास हुआ, जब विधान परिषद में गया तो वो चार महीने तक, ज़्यादा से ज़्यादा चार महीने तक रोक सकती है। अगर चार महीने से ज़्यादा हुआ तो वो अपने आप लैप्स होकर पास हो जाएगी, स्वतः पास हो जाती है, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि ये राज्यसभा में क्या है, राज्यसभा में ये चौदह दिन तक है, यानी कि लोकसभा में जब कोई विधेयक पास होता है तो ये चौदह दिनों बाद राज्यसभा में स्वतः, अगर उन्होंने कोई यहाँ पे प्रतिक्रिया नहीं दी तो स्वतः पास हो जाता है। चलिए आगे लिखती हैं, आगे लिखते हैं, अर्थात दोनों सदनों के मध्य गतिरोध की स्थिति में विधानसभा प्रभावी होगी। ठीक है, विधानसभा प्रभावी होगी, यानी कि विधानसभा का विघटन नहीं हो सकता। ठीक है, विधानसभा का जो सॉरी यहाँ पे लिखा है अर्थात दोनों सदनों के मध्य गतिरोध की स्थिति में भी विधानसभा ही प्रभावी होगी। यानी कि यानी कि कहने का मतलब यह है कि यदि कोई विधेयक पास हुआ तो भैया विधेयक अगर पास हुआ और विधान परिषद जो है उस पर क्वेश्चन मार्क करती है तो ज़्यादा जो जो पल्ला है वो विधान परिषद सभा का ही भारी होगा, यानी कि उस पर जो मत है वो फाइनली विधानसभा के अकॉर्डिंग ही वो पास होगा। आगे देखिए क्या लिखती हैं, लिखती हैं विधान परिषदों की संरचना भी इसकी उपयोगिता पर प्रश्न चिन्ह लगाती है। ठीक है, उपयोगिता पर अब प्रश्न को, को जो प्रश्न पूछा था उस पर क्या लिखती हैं, देखिए लिखती हैं कि देखिए ये तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। लिखती हैं विधान परिषद चुनाव हारे हुए उम्मीदवारों, दलगत राजनीति व समझौतावादी प्रत्याशियों के लिए एक प्रमुख विकल्प के रूप में उभरी है जो राज्य की संचित निधि पर भार बढ़ाती है। यानी कि जो लोग हार जाते हैं, चुनाव लड़ते हैं, हार जाते हैं, वो इनडायरेक्ट वे में इनडायरेक्ट वे में बिना किस पैसे देकर डायरेक्ट इस तरह से यहाँ पे कहाँ पे आ जाते हैं, एमएलसी के चुनाव में यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं और जीत जाते हैं, और ये राज्य पर संचित निधि पर भार यहाँ पे बढ़ाते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये निगेटिव एक पॉइंट है। ठीक है, आगे देखिए क्या लिखती हैं, आगे लिखती हैं विधान परिषदों के सृजन व उत्साधन संबंधी जो प्रक्रिया है कि किस तरह से इसका गठन होता है और इसे डिसॉल्व किया जाता है। ठीक है, आगे देखिए लिखते हैं अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत अनुसार राज्य विधान परिषद सॉरी राज्य विधानसभा द्वारा विधानसभा सृजन उत्साधन हेतु प्रस्ताव विशेष बहुमत से कुल सदस्यता का 50% प्लस एक व उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों को दो तिहाई बहुमत द्वारा पारित करने के बाद संसद द्वारा पारित करने के बाद संसद उक्त राज्य में विधान परिषद सृजन उत्साधन हेतु प्रस्ताव को दोनों सदनों में सामान्य बहुमत से पारित करती है। देखिए ये इन्होंने क्या लिखा है कि किस तरह से गठन होता है किसी राज्य, अगर कोई राज्य विधान अपने राज्य में विधान परिषद का गठन करना चाहती है तो वो किस तरह से गठन होता है वहाँ पे, इस ये कैसे गठन होता है, संसद से ये पारित होता है। कैसे पारित होता है, किस किस प्रक्रिया से पारित होता है, ये यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, डिस्कस किया है। ठीक है, आगे क्या लिखती हैं, आगे लिखते हैं विधान परिषद, आगे लिखती हैं विधान परिषद सृजन संसाधन संसद के सामान्य बहुमत द्वारा तथा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत अधिक कथित विशेष प्रक्रिया द्वारा नहीं होता है। ठीक है, आगे फिर इन्होंने कंक्लूजन के तौर पे देखिए क्या लिखती हैं, लिखती हैं हाल ही में आंध्र प्रदेश में विधान परिषद सृजित करने के हेतु विधेयक को संसद में के समक्ष रखा गया है। यानी कि आंध्र प्रदेश में, जब आप सभी जानते हैं आंध्र प्रदेश में हाल ही में कुछ सालों में पहले यहाँ पे आंध्र प्रदेश में यहाँ पे गठन हुआ है विधान परिषद का, तो वो संसद के समक्ष यहाँ पे रखा गया था और उसी का हालिया मुद्दा, करंट का मुद्दा इन्होंने यहाँ पे कोट कर दिया। तो भैया आपको क्या करना है, आपको डिमांड सप्लाई पे काम करना है। आप देखिए ये ऋचा जो है पहली बार में इन्होंने क्या कर लिया, नियर अबाउट यहाँ पे सिलेक्शन पा लिया और मुझे आशा है कि इन्हें IAS, प्रॉपर IAS मिल जाना चाहिए, ठीक है। अब देखिए भैया आपको क्या करना है, आपको करना क्या है, आपको भाई भाई ये डिमांड और सप्लाई पे काम करना है। जो UPSC डिमांड कमीशन आपसे प्रश्न में डिमांड कर रहा है, उस डिमांड के अकॉर्डिंग यदि आपने उत्तर आंसर में सप्लाई किया मटेरियल कंटेंट, तो भैया सिलेक्शन के करीब आप हो। और यदि आपने भटकाव की स्थिति अपने उत्तर में डाल दी तो भैया टीचर भटकेगा और आपको यहाँ पे उत्तर जो भी है उसमें अच्छे मार्किंग नहीं करेगा। उसके बाद आप स्वतः रेस से बाहर हो। तो भैया यहाँ पे लिखिए, लगातार लिखिए, डिमांड सप्लाई पे काम करिए और इस वीडियो को भैया शेयर भी करिए, क्योंकि इस वीडियो को आप अधिक से अधिक शेयर करेंगे और लोगों तक पहुंचे ये वीडियो, और ताकि उन लोगों का भी भैया भला हो सके। और मैं तो भैया लगातार चीख चीख कर यही कहता हूँ कि भैया लिखो, लिखने से बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ सीखने को और मिलेगा। आशा करता हूं आप इस वीडियो को देखने के बाद अधिक से अधिक उत्तर लिखेंगे और हमारी ऑफिशियल ईमेल आईडी जो है आप इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस पर अपने उत्तर यहाँ पर लिखकर भेजेंगे, जिसका जवाब 24 घंटों के अंदर आपको दे दिया जाता है कि आपका ऐसा जो उत्तर है वो कैसा लिखा हुआ है। चलिए आशा करता हूँ आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे। यदि आप हमें अभी Facebook से देख रहे हैं तो Facebook से डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर शेयर करें, और यदि आप हमें अभी यूट्यूब से सुन रहे हैं तो यूट्यूब से भी डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर शेयर करिए। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद, शेयर करते रहें।